Sushma Sharma एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं और Nai Talim की शिक्षिका हैं। 1964 में उनका जन्म हुआ भद्रावती में, जो कि महाराष्ट्र में है, और उनकी पढ़ाई Tata Institute of Social Sciences में हुई। Sushma ने 15 साल ग्रामीण भारत में शिक्षा का काम किया और फिर उन्होंने Nai Talim की पद्धति से चलने वाले Sevagram आश्रम के स्कूल की पुनर्गठन में भाग लिया। आज वो Nai Talim समिति Sevagram आश्रम के चलाए हुए स्कूल की principal हैं। नमस्ते Sushma जी, welcome.
नमस्ते रजनी जी, बहुत अच्छा लग रहा है।
आपका अहिंसा जी मुझे भी मुझे भी Ahimsa Conversations में आपका स्वागत। अ, तो बचपन से शुरू करते हैं, आपकी सबसे पहली क्या यादाश्त होगी अहिंसा के असूल या उसके अनुभव के बारे में?
अम, देखिए, मैं एक खेतीहर अ, किसान के घर में अ, पैदा हुई हूँ और इसीलिए मैं ये देखती रही बचपन से कि अ, खेती तभी कर पाते हैं जब सब लोग सहयोग देते हैं। किसान ही नहीं, मजदूर भी, इनके बीच में एक बहुत अच्छा रिश्ता होने की ज़रूरत होती है तभी। और किसानी तभी होती है जब समय बेसमय आप काम करने के लिए तैयार होते हो। जानवर होते हैं, बारिश होती है तो कभी सूखा होता है, तो वक्त बेवक्त आपको काम करना पड़ता है। ये तभी संभव होता है जब आपसी रिश्ते बेहतर हो। और चूंकि मेरे पिताजी थोड़े यानी पढ़े लिखे थे, यानी उन्होंने एग्रीकल्चर में ग्रेजुएशन किया था और समझ रखते थे, बाबा बाबा आमटे जी के मित्र के रूप में भी काम करते थे। तो मैंने ये देखा कि मेरे पिताजी बहुत ही स्नेह से उनके साथ के लोगों के साथ पेश आते थे। और मुझे याद है एक बार हमारे एक खेत में काम करने वाले वाला परिवार, उन वे बीमार हो गए थे, बहुत ही बुरी तरह से बीमार हो गए थे दोनों। और मेरी माँ रसोई बनाकर पहले गरम खाना उनके यहाँ भेजती थी, उसके बाद हम लोग खाते थे। तो मुझे ऐसे लगता है कि ये एक अ, अ, बहुत ही स्नेह भरा संबंध जो है ये अहिंसा की तरफ जाने वाला है, प्रेम का संबंध है। मुझसे भी ज्यादा तो संवेदनशील मेरी बहन थी।
ऐसे परिवारों में कुत्ते जानवर तो होते ही हैं, तो जब कुत्ता बीमार हो जाता है, कुत्तों में आ, लड़ते हैं तो जख्में हो जाती है, तो मुझसे भी ज़्यादा मेरी छोटी बहन इतना प्रेम करती थी कि उनका नर्सिंग वो बहुत ही स्नेह से करती थी। आ, मैं थोड़ा पीछे से जाती थी। तो मुझे ऐसे लगता है कि ये इर्रेस्पेक्टिव ऑफ एज आप किस तरह से आ, आपके साथ के लोगों के साथ जुड़ते हो, अम, अपने अगल-बगल के जीवों के साथ आप जुड़ते हो, उससे आ, उसका एक इम्प्रिंट आपके मन पे आ, बनता है। मैं ये मानती हूँ कि ये अहिंसा का मेरा आ, शायद पहला अनुभव है जिसका अभी भी मुझे वो यादें हैं, आप पूछ रही हैं तो ध्यान में आ रहा है। जी।
तो इसी इसी पारिवारिक संदर्भ में Gandhi जी का और उस तरह से राजनीतिक या सामाजिक स्तर पे अहिंसा का विषय कैसे आया?
मुझे ऐसा लगता है कि बचपन से ही ऐसे अलग-अलग मैं माइलस्टोन्स देखती हूँ। वो सडन टर्न थी ऐसा तो मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि आ, मैं देखती थी कि बचपन से ही हमारे घर में बाबा आमटे और आनंदवन के परिवार से जुड़े लोग आते रहे और मेरी माँ भी आ, कुछ समय के लिए वो अन्ना साहब सहस्त्रबुद्धे के साथ आ, शादी के पहले काम करती थी और Nai Talim में कुछ समय के लिए उन्होंने काम किया था, बहुत ही छोटे समय के लिए। मैं ऐसे मानती हूँ कि बचपन से ही आ, मैं कुछ हद तक अहिंसा के विचार को या Gandhi जी का जो विचार है उससे थोड़ा-थोड़ा, मैं बहुत बड़े पैमाने पे नहीं कहूँगी क्योंकि मेरे माँ पिताजी ने मुझसे इतनी गहरी बातचीत तो उस उम्र में नहीं की, पर उनके जीने से ही ये चीजें पता चलती गई। मेरी माँ अन्ना साहब सहस्त्रबुद्धे जो सर्वोदय परिवार के काफी बड़े कार्यकर्ता रहे हैं और Sevagram में और उड़ीसा में उन्होंने काफी लंबा काम किया था और एक क्रांतिकारी जीवन से जुड़ा जुड़ा हुआ, मार्क्सिस्ट विचारों से जुड़ा हुआ यह इंसान Gandhi जी के सानिध्य में आके पूर्ण रूप से अहिंसक तरीके से काम करने के विचारों के बन गए और Gandhi विचारों से प्रेरित होकर उन्होंने अपना पूरा जीवन बिताया। तो मेरी माँ उनके सानिध्य में आने के बाद आ, जब वो कॉलेज में जाती थी उस वक्त की बात मैं कह रही हूँ, और शादी के पहले वह आ, अन्ना साहब के साथ देश भर घूमी भी। और मैं आपको बताऊं कि मेरी माँ और पिताजी इनकी शादी भी एक तरफ चूँकि मेरे पिताजी बाबा आमटे के मित्र थे, तो उन्होंने और अन्ना साहब जी ने दोनों ने मिलकर तय की है और वो अंतरजातीय विवाह है। तो उस माने में मैं मुझे ये भी याद है कि मेरे पिताजी तो बहुत अलग ढंग से सोचते थे, पर वे तो एक ऑर्थोडॉक्स परिवार से आते थे, तो बाकी लोग थोड़ा, उन्होंने माँ को बहुत परेशान तो नहीं किया, ऐसा मैं नहीं कहूँगी, पर जो परिवार के बड़े लोग थे, मुझे कुछ यादें हैं जब मैं सात आठ साल की रही होंगी, तो मेरे सबसे मेरे ताऊजी मेरे माँ के हाथ का पानी नहीं पीते थे और आ, आ, वे कहते थे कि अच्छा तू ले आ, तो इस तरह से। पर मेरी माँ ने कभी इस बात का बुरा माना नहीं और वो आ, पूरे परिवार की बहुत अच्छी तरह से सेवा करती रही। यहाँ तक कि आ, आ, उनके आखिरी समय में, अंतकाल में आ, समय में वे हमारे यहाँ रहे और मेरे पिताजी और माँ ने आ, मेरी ताई जी और आ, उनके भी कुछ समय के लिए सेवा की है। तो आ, मैं ऐसे मानती हूँ कि ये अलग ढंग का परिवार मुझे मिला, तो आ, बहुत तात्विक रूप से मेरी समझ तो नहीं बनी, पर व्यवहार कैसे होता है इसका तो बचपन से ही अनुभव मुझे मिला और मैं ऐसे मानती हूँ कि I am grateful to them.
बहुत खूब। आप बड़ी कहाँ पे हुई? ये वेयर वाज your childhood?
मैं चंद्रपुर जिला, महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में भद्रावती नाम का एक बहुत छोटा गांव है, वहां पर मैं बड़ी हुई हूँ और मेरी प्राथमिक शिक्षा तो वहीं हुई, पर महाविद्यालयीन शिक्षा के लिए मैं आ, कुछ समय के लिए बरोरा आनंदवन बाबा आमटे जी ने जो कॉलेज खोला था वहां पर दो साल और उसके बाद नागपुर में पढ़ी हूँ और फिर दो साल एमएससी के लिए पुणे विद्यापीठ में और बाद में Tata Institute of Social Sciences Sciences से मैंने एमए Education किया है। तो थोड़ा अलग-अलग जगह पे पढ़ाई हुई है मेरी। आप बाबा आमटे को जानती हैं, कई लोग जानते हैं, महाराष्ट्र के तो बहुत ही ज़्यादा जानते हैं इस माने में कि युवाओं के लिए उन्होंने श्रम संस्कार छावनी के रूप में कैंप्स लगाते थे वे, और महाराष्ट्र के जितने भी Gandhi विचारों से या समता से प्रेरित भी पर अहिंसा में विश्वास रखने वाले, यानी जिनमें समाजवादी भी आते हैं, और कुछ हद तक जो हिंसा में न विश्वास रखने वाले कुछ मार्क्सवादी परि एक्टिविस्ट भी थे और जो पर्यावरण के बारे में बहुत समझबूझ रखते थे, आदिवासी और ग्रामीण क्षेत्र में काम करते थे, ऐसे कार्यकर्ताओं को युवाओं के साथ बातचीत करने के लिए वहां बुलाया जाता था। उसी तरह से आ, आ, आमटे जी चूँकि श्रम के माध्यम से निर्माण के काम से समता आनी चाहिए। अब बाबा आमटे बहुत बड़े पैमाने पर Gandhi विचारों से प्रभावित थे और वे मानते थे कि श्रम के आधार पर निर्माण के काम से ही हम सही मायने में समता ला सकते हैं। तो श्रम से दूर अ, केवल बुद्धिजीवी तरीके से जीना ये कोई उनके भी सोच का एक हिस्सा नहीं था और इसीलिए उन्होंने लेप्रेसी पेशेंट्स को भी अपने श्रम से स्वावलंबी बनाने का एक बहुत बड़ा प्रयोग किया। तो स्वाभाविक रूप से ये वे युवाओं को भी इसी तरह से प्रेरित करते थे और श्रम संस्कार में ही था कि आपको श्रम करना है और श्रम और बुद्धि दोनों की एकरूपता, ये अगर हम आ, कोई बदलाव की चाहत रखते हैं तो युवाओं को इन दोनों चीजों को साथ में लेकर चलना पड़ेगा। तो वहाँ पर काफी हद तक वैचारिक रूप से भी पोषण हुआ है मेरा, क्योंकि मैं महाविद्यालयीन समय में वहाँ पर जाती थी एक छात्र के रूप में और बहुत सारे मित्र थे जो अलग-अलग काम में लगे थे और बहुत सारे बड़े आ, आ, दोस्त जिन्हें कहा जाए, पर वे हमारे मार्गदर्शक थे जो अलग-अलग कामों में अपना योगदान देते थे समाज में। तो चाहत तो उस वक्त से हुई और फिर मैं भारत जोड़ो यात्रा जो बाबा आमटे ने कन्याकुमारी से कश्मीर यानी दक्षिण से उत्तर Cycle वाली जी, और पूरब से पश्चिम।
ये साइकिल वाली थी ना Sushma? This was on cycle.
तो मैं मुख्य रूप से पहली यात्रा में जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक गई उसमें मैं शामिल हुई थी और मेरे पिताजी ने और माँ ने बहुत ही खुशी से आ, मुझे और मेरे भाई को जाने के लिए मौका दिया। तो मैं ऐसे देखती हूँ कि उन्होंने मुझमें और मेरे भाई में कोई फर्क नहीं किया।
ये कौन सा साल था Sushma? बहुत बढ़िया। नहीं, ये कौन सा साल था?
ये 1987 जी, 1987 जी।
1987। राइट, राइट।
और ये समय था कि बहुत बड़ा एक्सपोजर था, क्योंकि ये वक्त था कि जब हमने देखा कि कितनी विविधता अपने देश में है, सांस्कृतिक विविधता है, पूर्ण रूप से ज्योग्राफिकल विविधता है, लोग कितने गांव के लोग कितने सरल और कितने विश्वास के साथ स्वागत कर रहे थे पूरे इस रैली में युवाओं का। बाबा आमटे, ऑफ कोर्स बाबा आमटे के कारण ये हो रहा था, पर वो सरलता और उसके साथ-साथ कई जगह पर विशेष रूप से गुजरात, मध्य प्रदेश और आगे चलकर जिस तरह से आदिवासियों के अ, शोषण के आधार पर हमारे विकास की परिकल्पना खड़ी हो रही थी और उस वक्त नर्मदा अ, पर बांध बन रहा था, सरदार सरोवर और अ, नर्मदा डैम, अ, जिस कारण से बहुत बड़े पैमाने पर अ, किसान आदिवासी अ, विस्थापित तो हो ही रहे थे, पर इतना सुंदर घना जंगल वो अ, वो भी अ, डूब रहा था। और अ, स्वाभाविक रूप से आप जानती हैं कि बाबा आमटे कितने उस वक्त नर्मदा के अ, बाद में उन्होंने नर्मदा के अम, पास ही जाने का, रहने का कुछ समय के लिए निर्णय भी लिया था। तो वे बहुत प्रभावित थे अ, और बहुत बुरा लग रहा था उन्हें ये जो प्रक्रियाएं हो रही थी। और मेधाताई के साथ भी इस दौरान बातचीत होती रही। और ये स-, ये वक्त था जब ज्यादा गहराई से डेवलपमेंट के जो कन्वेंशनल पैराडाइम के बारे में मन में सवाल उठते रहे। और फिर आगे जाकर पंजाब में खलिस्तान के बारे में जो भी चल रहा था और वहाँ पे ऑपरेशन ब्लू स्टार के कारण, अम, जो बहुत बड़े पैमाने पे हिंसा चल रही थी, उसको भी देखने का मौका मिला। वहाँ पर, अम, अ, बहुत ही, बहुत ही करीबी से, अ, उन लोगों से बातचीत करने का मौका मिला। वो हिंसा, वो भय, अम, वो क्रोध, ये सब कुछ देखने के बाद महसूस हुआ कि ये कोई हमारा, अ, एक दूसरे के साथ जुड़ने का तरीका भी नहीं हो सकता है, न ही विकास की ऐसी कल्पना कि जिसमें बहुत बड़े पैमाने पे लोगों को अपनी, अ, किसी कुछ लोगों के स्वार्थ के लिए कुछ लोगों को अपना घर, दा-, अ, घर परिवार सब कुछ छोड़ना पड़े और, अ, बहुत ही, अ, कठिन जीवन का सामना करना पड़े, अ, और प्रकृति की भी इतनी हानि हो। तो that was the time when I was, uh, being critical about this as many youth at that time, I would say, yeah.
hmm, Hmm, hmm.
Um, फिर मैंने, uh, अभी जी।
और फिर जी नहीं तो ये जी।
फिर मैंने uh, तय किया कि मैं कन्वेंशनल शिक्षा में uh, काम में नहीं जाऊंगी और uh, Wardha आई और uh, ग्रामीण विकास के काम में लगी। अम, सुमनताई बंग के साथ। सुमनताई बंग भी अ, सर्वोदय परिवार की ज्येष्ठ कार्यकर्ता हैं। ठाकुरदास बंग उनकी पत्नी और अ, अशोक बंग जो खेती में काम करते हैं, जो तरुण शांति सेना में पहले रहे हैं और Wardha जिले में अ, खेती, अ, ये, अ, किसानों के साथ गांव में काम करते हैं। जी।
तो Nai Talim का जब आपने मार्ग चुना कि आप नई तालीम शिक्षा प्रणाली में अपना योगदान देंगी, तो हमारे बहुत सारे जो विश्व भर के जो, अ, ऑडियंस हैं उनके लिए ये Nai Talim एक बिल्कुल मे बी अननोन कॉन्सेप्ट होगा।
जी।
तो थोड़ा संक्षेप में आप ये अपना भी आपका लगाव कैसे हुआ वो तो आपने थोड़ा बताया है, एक तो वो भी थोड़ा और विश-, अ, अ, डिटेल में बताइए, but what is new Nai Talim और उसको हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं?
Uh, it's new education, it's Nai Talim. Nai and Talim. Nai is new and Talim is education. So the same word is used, uh, and uh, there is uh, actually Nai Talim is from birth to death. But specifically, Bunyadi Talim, basic education, is for school-based education from six, uh, three years to 14 years or till 14 years he was thinking about. तो एक तरह से ये शिक्षा ऐसी शिक्षा है जिसमें थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट शायद हमें समझने की ज़रूरत है कि Gandhi जी किस तरह से आ, आ, देखते थे और उनका दर्शन किस तरह से आ, आ, विकसित हुआ है। आ, इसको अगर हम थोड़ा जो सभी लोग जानते हैं कि पश्चिम में आ, साउथ अफ्रीका में उन्होंने जिस तरह से वहाँ के प्रश्नों को हल किया और उस वक्त कॉलोनाइजेशन के बहुत ही बुरे एक परिणामों का सामना हमारा देश कर रहा था। और वे देख रहे थे कि एक बहुत बड़े पैमाने पे इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी दोनों तो बढ़ रहे थे, पर इस ज्ञान का और तंत्रज्ञान का उपयोग कोई आ, सबकी भलाई के लिए दुनिया में हो रहा था ऐसा ज़रूरी नहीं है। कुछ हद तक आ, अच्छी चीज़ें हो भी रही थी, पर बहुत बड़े पैमाने पे आ, एक सेल्फिशनेस जो है हमें, स्वार्थ प्रेरित हमारी इच्छाएँ, एक मैं इसमें ये तो नहीं कहूँगी कि ईस्ट आ, आ, के अगेंस्ट वेस्ट, क्योंकि ये ह्यूमन टेंडेंसी है, क्यों क्योंकि हमारे देश में भी हम इस सेल्फिशनेस को जिस तरह से बढ़ते हुए देख रहे हैं, मैं इसे एक ह्यूमन प्रेरणा के रूप में देखूँगी कि अगर कोई हमारी प्रेरणा हमारे ज्ञान और तंत्रज्ञान के कारण हम किसी को हमारे आ, आ, हमारे अधीन कर लें और उन्हें इंस्लेव करें और हमारी समृद्धता और सुख की कल्पना उसके आधार पे करें, और इसमें हमें केवल इंसान ही नहीं तो सारी प्रकृति भी केवल हमारे लिए है, इस तरह की विचारधारा से जो एक उपभोग प्रधानता बढ़ रही थी, तो उससे Gandhi जी तो बहुत ज़्यादा चिंतित भी थे और सोच भी रहे थे कि अगर इसी दिशा में भारत अगर स्वतंत्रता को देखता है और स्वतंत्रता हासिल करने के बाद इस दिशा में अगर जाना चाहता है तो इसमें केवल भारत का ही नहीं तो पूरे विश्व का विनाश है, पूरे मानव जाति का विनाश है, क्योंकि इस तरह से हम आगे जा नहीं सकते। हम समता और अहिंसा के साथ कोई दुनिया को हम इस तरह से आकार नहीं दे सकते। तो आ, ये तो आ, जिस तरह से Gandhi जी देख रहे थे, तो जब भारत 1937 में जब Nai Talim के बारे में उन Wardha शिक्षा परिषद के माध्यम से पूरे देश को एड्रेस किया और पूरे देश के विशेष रूप से जहाँ कांग्रेस प्रोविंसेस में आ, आ, शिक्षा में काम करने वाले कांग्रेस के की लीडरशिप थी, उन्हें निमंत्रित किया गया था Wardha में इस परिषद में और उनके सामने उन्होंने ये बात रखी और Nai Talim जहाँ पर कांग्रेस है वहाँ पर लागू की जाए और जैसे स्वतंत्रता मिले इसे पूरे देश भर में लाया जाए। यह बात उन्होंने बहुत ही विस्तार से और अपनी कल्पना भी बहुत विस्तार से लोगों के सामने रखी। ये विचार में दिल, दिमाग और शरीर, head, heart and hand, तीनों का एक रूप, तीनों की एक रूपता और तीनों में एक बैलेंस रखते हुए शिक्षा की प्रक्रिया चलाने की बात है, ताकि एक ऐसे इंसान का निर्माण हो जो केवल बुद्धि के आधार पे अपने आप पर गौर ना करे। उसी तरह से वह ये यह देख पाए कि निर्माण का काम श्रम के बगैर नहीं हो सकता है, इसीलिए श्रम करने वालों को भी उसमें बराबरी का मौका होना चाहिए। और चूंकि हम समाज में रहते हैं और समाज के बगैर हम जी नहीं सकते, तो समाज के साथ का व्यक्ति का संबंध भी बहुत ही कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए। वो व्यक्ति विरुद्ध समाज, इस तरह का कोई रिश्ता नहीं होना चाहिए। इसीलिए वे कहते हैं कि ऐसे शिक्षा का प्रारूप जिसमें head, heart and hand, दिल, दिमाग और शरीर, इसकी एकरूपता और इसमें एक ठीक बैलेंस बना हुई बनी हुई शिक्षा अगर हम देते हैं तो हम अलग तरह के एक अहिंसक समाज की रचना कर सकेंगे। और उसको अलग ढंग से देखा जाए तो मैं इसे देखती हूँ कि वे जिस तरह से एक हिंद स्वराज में इंडस्ट्रियल दुनिया वेस्ट की उसका क्रिटिसिज्म करते हैं, उसी तरह से Nai Talim चूंकि एक आखिरी ये समय में उनके आती है और ये समय ऐसा है कि जिसमें वो लगातार देश की कास्ट सिस्टम को भी समझने की कोशिश कर रहे हैं, लगातार कई अस्पृश्यता के बारे में गहरी सोच उनकी डेवलप हो रही है। अंबेडकर जी के साथ भी लगातार उनका संवाद चल रहा है और इसमें से वे Nai Talim को श्रम करने वालों को शिक्षा के साथ बहुत ही मजबूत स्थान देना चाहते हैं और वो integrates करना चाहते हैं कि श्रम और शिक्षा यानी एकेडमिक्स एंड प्रोडक्टिव वर्क, तो इनका जोड़ बिठाते हुए ये हमारी अंदरूनी समाज की जो बीमारियां हमने फैलाई थी वो भी स्वार्थ प्रेरित थी, उनको भी हटा रहे थे और इंडस्ट्रियल वर्ल्ड की जो भी एक अ, पैसा और सत्ता आधारित रचना थी मॉडर्न, जिसमें हम बहुत ज़्यादा उपभोग आधारित जीवन की बात कर रहे थे, उसको भी वो टाल रहे थे या उसको नकार रहे थे। तो एक तरह से बहुत ही सर्वांगीण सोच और बहुत ही गहरी सोच Nai Talim में है, ऐसा मैं मानती हूँ। एक और बात मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि ये समय केवल ये सामाजिक रूप से वे कह रहे थे ऐसा नहीं, उनकी गहरी समझ, उन्होंने जो भी प्रयोग किए थे शिक्षा के अपने बच्चों के लिए दक्षिण अफ्रीका में और साबरमती में भी, चंपारण में, वे बिल्कुल ये मानते थे कि पूरे सेंसेस को अगर ठीक है पूरी एकरूपता के साथ अगर उत्पादक काम में लगाया जाता है तो बच्चा ज्यादा बेहतर तरीके से कम समय में सीख सकता है और वो व्यवहारिक जीवन के बारे में जब इस तरह का ज्ञान हासिल करता है तो वो तेजी से और बहुत अच्छी शिक्षा पाता है। तो यहाँ पे दो चीजें हैं, पेडागॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है जो बहुत ही आज के रूप में अगर कहा जाए तो वो तो उस तरह से शिक्षाविद नहीं थे जो शिक्षा में अनुसंधान कर रहे या ये गहरा अध्ययन कर रहे थे और कुछ पेपर्स लिख रहे थे, ऐसा तो नहीं था, पर उनका अपना एक्सपीरियंशियल लर्निंग था ये, और सामाजिक अध्ययन तो वो कर ही रहे थे, काम भी कर रहे थे। तो इन दो में से उभरा हुआ जो चिंतन है आज के वक्त में कॉग्निटिव साइंस के क्षेत्र में, ब्रेन किस तरह से सीखता है इस संदर्भ में, और आज के जो सामाजिक प्रश्न है उन सभी संदर्भों में मैं ऐसे देखती हूँ कि Nai Talim बहुत ही अपडेटेड एक शिक्षा का विचार है, कोई पुराना विचार।
मतलब इट हाँ, मतलब इट आप ये अंग्रेजी में हम कहेंगे कि it's a truly futuristic approach.
Extremely, yes, it's futuristic and it has a lot, and uh, there is uh, uh, Vinobaji has evolved this thought and he says, uh, and even Gandhi believed in it, of course, ki uh, talim should be new every time and in every place.
Ji.
It cannot be the same. तो वहाँ की समाज, वहाँ की, वहाँ की भौगोलिकता, वहाँ के जीने के संसाधन, इन सभी के द्वारा अगर ये तालीम इनकी मदद से होने की बात है तो ये जगह-जगह बदलेगी, उसके तत्व तो वही रहेंगे, अहिंसा के, प्रेम के, एक कंस्ट्रक्टिविज्म के साथ सीखने के, श्रम के आधार से सीखने के, पर बाकी चीजें बदलती जाएगी। जहाँ जो जो रिसोर्सेस हैं, जहाँ जिस तरह का समाज है, उसमें वह अलग-अलग रूप लेगा। तो यह नित्य नूतनत्व, ये इसका प्राण है। तो स्वाभाविक रूप से इसमें फ्यूचरिस्टिक होने का बेहद पोटेंशियल है। तो आ, ये मैं चैलेंज हमारे सामने है।
बिल्कुल। तो जी सुषमा जी, आपको कितने साल हो गए Nai Talim में डायरेक्टली, मतलब as a teacher you have been working, कितने साल हो गए?
अ, यहाँ Nai Talim का प्रयोग तो Sevagram में नए सिरे से शुरू किया गया वह 2005 में, यानी अभी 15 साल हुए हैं।
ओके ओके हाँ।
इसके पहले मैंने कुछ इसी तरह से काम किया था, पर वह जो गांव की बात मैंने की है, उन ग्रामीण क्षेत्र में दीवारों से बाहर समाज के साथ की शिक्षा इस रूप में वो किया था। तो एक तरह से वह भी Nai Talim का काम है, ऐसा मैं मानती हूँ।
हाँ। जी नहीं, क्योंकि मेरा क्वेश्चन इस इसलिए मैंने आपसे ये समय काल का पूछा कि आप कितनी देर से पढ़ा रही हैं, क्योंकि ये जो पिछले पंद्रह बीस साल का दौर है, जितना समाज में टेक्नोलॉजी के कारण और बाकी कई सामाजिक प्रक्रियाओं के कारण जिस तेजी से बदलाव आए हैं व्यापक समाज में, वो शायद पहले कभी नहीं आए।
जी।
तो उस संदर्भ में आप ये बताइए कि ये प, आप दो, तो 2005 से ही अगर लें तो बच्चों को Nai Talim में शामिल करना, उनको इसमें आ, उनको इसमें रस आए, ये काम ज्यादा आसान हुआ है कि ज्यादा कठिन हुआ है ये पंद्रह बीस साल में?
जी।
Engaging children in Nai Talim, because after all वो घर, वो दिन के सोलह सत्रह घंटे तो बाहर समाज में अपने परिवार के साथ बिताते हैं ना, उस सेंस में मैं पूछ रही हूँ।
um, बिल्कुल सही बात है।
हाँ।
अ, आपका सवाल अ, बहुत अ, महत्वपूर्ण है इस माने में कि Nai Talim अ, की आवश्यकता तो बढ़ी है, पर Nai Talim को प्रैक्टिस करना ये और भी कठिन हो गया है। अ, कठिन इस माने में क्योंकि आज के वक्त में सभी लोगों को समृद्धि बहुत आसानी से, जल्दी से जल्दी मिले, इस तरह का विचार बहुत बड़े पैमाने पे पनप रहा है। और आ, हमने जिस तरह से हमारी शिक्षा व्यवस्था को विकसित किया है वह ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेटिफाइड होती जा रही है। 2005 की अगर बात करें तो आ, मेरे ख्याल से आ, लगातार आ, पिछले 20 सालों, 20-25 सालों में हमने राइट टू Education की बात तो करी है, पर उसके साथ-साथ हमने extreme privatisation of schooling education हमने किया है और उसका एक मेरिटोरियस एक प्रारूप है। यानी कुल मिलाकर एक तरफ तो हम कहते हैं कि आ, हमने कानून लागू किया और हम बच्चों को नंबर नहीं देंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, हम कंटिन्यूअस असेसमेंट करेंगे, पर साथ-साथ हमारी व्यवस्था इतनी ज़्यादा स्ट्रक्चर, एक हायरार्किकल तरीके से काम करती है कि वहाँ पर हाथ के काम द्वारा, उत्पादक काम के द्वारा शिक्षा, यह एक रिमोट चांस बना हुआ है। और मुख्य रूप से आज के वक्त में ये मैं ये कहूँ कि इसे बहुत ही कम विद्यालयों में जो अल्टरनेटिव स्कूलिंग, जो अलग तरह का दर्शन रख के और समता के लिए बहुत प्रेरित जो लोग होते हैं वे प्रैक्टिस कर रहे हैं। कुछ हद तक ये प्रैक्टिस जिला परिषद के स्कूलों में भी होती है। विचारों से ये तालीम जिला परिषद स्कूलों में होती ही है, ऐसा नहीं कह सकते हैं। परिस्थितियों के कारण कुछ हद तक काम होते हैं। जैसे उदाहरण के लिए ऊपर से लादा गया है तो सफ़ाई वगैरह के लिए कोई व्यक्ति नहीं है तो वो काम होता है। ऊपर से लादा गया है इसीलिए कुछ बागवानी होती है। पर एक प्रोसेस ऑफ़ लर्निंग के रूप में, एक थॉट प्रोसेस, एजुकेशनल थॉट के रूप में इसे इनकॉर्पोरेट किया जाना शिक्षा में और एक इंटीग्रेटेड लर्निंग की सोच को बढ़ावा देना, इस रूप में स्ट्रक्चरली हमारी तरफ़ से कोई प्रयास नहीं हो रहे हैं। आ, भले ही हम इसे एक्नॉलेज करते हैं हमारी हर एजुकेशन पॉलिसी में, पर इस तरह का प्रारूप विद्यालयों में हो, उसके लिए खर्च किया जाए, उसके लिए टीचर्स को तैयार किया जाए, ऐसी कोई एक political will, social will power हमें दिखती नहीं है, न लोगों में, न आ, हमारी राज सत्ता में, जहाँ भी लोग जिस भी स्तर पे काम कर रहे हैं उनमें।
हम्म। हम्म, हम्म।
पर यह जरूर है कि आज की शिक्षा व्यवस्था के बारे में लोग सवाल उठाने लगे हैं और वे ये भी महसूस करते हैं कि ये व्यवस्था बहुत बड़े पैमाने पे लोगों को मार्जिनलाइज करती है और इस कारण से अलग और क्या ऑप्शंस हो सकते हैं। और शिक्षा बहुत, शिक्षा के तरीके जो हैं ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस क्रिएटिंग है बच्चों के लिए। और अंग्रेज़ी भाषा का जिस तरह से बच्चों पे बच्चों को थोपा जा रहा है बचपन से, उससे भी सीखने की प्रक्रिया बहुत कॉम्प्लेक्स और बहुत टेंशन दिलाने वाली बनती जा रही है। और जिसमें जिन लोगों के पास अंग्रेज़ी परिवार की भाषा नहीं हो, वहाँ पर तो ये स्ट्रेस तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। और इसलिए लोग महसूस भी कर रहे हैं कि कुछ गलतियाँ हो रही है, पर इन गलतियों को कैसे सुधारा जाए और क्या वो दिशा Nai Talim की दिशा हो सकती है। शायद कुछ हद तक हाँ, कुछ बदलाव होने चाहिए, वो रेडिकल होने चाहिए महसूस करते हैं, पर अभी तक उतनी हिम्मत नहीं हो पा रही है, ये तो स्पष्ट है। कुछ हद तक अभी हमारे विद्यालय में मिडिल क्लास परिवारों के बच्चे आने लगे हैं, या ऐसे परिवारों से भी आते हैं जो अपने आप को डी कास्ट और डी क्लास बाय चॉइस करना चाहते हैं। पर अगर ज्यादातर आप अगर देखें तो क्या वो बहुत आसानी से आते हैं जिन्हें और चॉइसेस है, तो रिलेटिवली इतना आ, बड़े पैमाने पे Nai Talim की तरफ आने की सोच बढ़ ही है ऐसा मैं नहीं कहूँगी।
हम्म।
पर इतना ज़रूर है कि Nai Talim से over a period of time बच्चे जिस तरह से तैयार होते हैं, उसमें आ, आ, जो जिस तरह से बच्चा बदलता है, जिम्मेदार होता है, सेल्फ ड्रिवन होता है, यह देखने के बाद बहुत बड़े पैमाने पे जो सीधे संपर्क में आते हैं या उन बच्चों को देखने वाले जो लोग होते हैं, वो बदलते हैं और वो चाहते हैं इस विद्यालय में अपने बच्चों को भेजें।
हम्म।
तो बदलाव बहुत धीमे गति से होता है, इतना ही मैं कहूँगी।
जी। सो Sushma ji, फिर आगे एक प्रश्न जो बहुत सारे माँ बाप सोचेंगे कि अगर हम अपने बच्चे को Nai Talim के स्कूल में भेजें तो फिर वो आगे जाके व्यापक समाज में कैसे फिट होगा?
जी।
तो थोड़ा वो बताइए, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आपके यहाँ है पूरी प्रक्रिया ताकि मतलब वो दस साल या ग्यारह साल के बाद बच्चे के हाथ में कुछ कागज भी आए जो बाकी दुनिया रिकॉग्नाइज करे। मतलब आपके बच्चे उसी बोर्ड में बैठते हैं जिसमें बाकी स्कूलों के बच्चे बैठते हैं, कि वो बात को आप कैसे रिजॉल्व करते हैं?
अ, जी, ये बिल्कुल सही बात है। जब हमने विद्यालय खोलने का तय किया, उस वक्त तो नेशनल ओपन स्कूल के तहत स्टडी सेंटर के रूप में हमने इसे अ, खोला, क्योंकि इसे महाराष्ट्र सरकार ने मान्यता नहीं दी थी। और अब अभी कानून ऐसे हैं कि जिसके तहत कोई भी विद्यालय अनरजिस्टर्ड तरीके से नहीं चल सकता है। आप पैसा लो या न लो, पर आपको एक रजिस्टर्ड सेंटर के रूप में मान्यता लेनी पड़ती है। और हम ये भी सोच रहे थे कि आज के संदर्भ में अगर हम काम करते हैं तो चूंकि हमारी एक कोई पैरेलल एक बड़ी मजबूत रचना नहीं है, इसीलिए हमें और हम ये भी चाहते हैं कि ये हमारा काम इस तरह का हो ताकि एक कोई एक वक्त में बच्चा समकक्ष अन्य बच्चों के साथ अपने आप को मैं कहाँ हूँ ये देख सके और उससे आगे जाने के मौके भी मिले। इसीलिए हमने स्टेट बोर्ड के साथ अपने आप को रजिस्टर किया। इससे मौका ये मिला कि बच्चों की भाषा से बच्चों को सीखने सीखना आसान था, तो जो हमारे शैक्षिक तत्व का हिस्सा बनता है। और पर हमने एक और बात कही, Nai Talim की जो सोच उस वक्त थी, हम उस तरह से ही केवल नहीं चल सकते हैं। हमने उसमें कुछ बदलाव भी किए जो समय के साथ किए। और आ, हम ये सोचते हैं कि आ, आ, जिन बच्चों के साथ हमें काम करना है उनके माँ-बाप क्या सोचते हैं, उनका सिस्टमिक एनालिसिस क्या है, बच्चे कैसे आ, सोचते हैं या फिर देखते हैं चीज़ों को, उनकी समाज किस तरह से चल रहा है, इन सब एंग्जाइटीज को ठीक तरह से समझा जाए। हम भले ही हमारी शिक्षा का विचार बहुत अलग हो कुछ माने में, पर जिनके साथ काम करना है वो भी उसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा होने के साथ बदलाव की प्रक्रिया डायलॉग से चले, न कि थोपी जाए। तो इसीलिए अगर हमारे कुछ कदम आ, कम गति से जाए तो भी हर्ज नहीं है। और साथ ही साथ हम जिन अध्यापकों की टीम बनाकर जा रहे हैं, ये सारे अध्यापक तो ऐसे नहीं थे कि जो एक्टिविस्ट थे और पूरी समझबूझ के साथ इसमें आए थे। वे भी नेबरहुड का जो तत्व है उसको ध्यान में रखते हुए हमारे साथ अच्छे इंसान, अच्छी ढांचे से बड़े हुए अच्छे इंसान, बच्चों के साथ काम करने वाले और कुछ Nai Talim में एप्रिसिएशन रखने वाले लोग थे। पर उनका, उनकी सोच और पेडागॉजिकल अंडरस्टैंडिंग ये सब बंद हो जाने के कारण ऐसे विद्यालय नए सिरे से ये सारी चीजें खड़ी करने की बात थी। तो हर चीज को एक सही समय मिले और पूरे लगातार शेयरिंग डायलॉग के साथ Nai Talim के तत्व को मिलकर साझा करे, समझे और मिलकर उसे ले, यानी that will be the ownership of teachers, students, parents and management together, rather than management saying that we are running school and you have to follow this all together. No. So we take collective, collective ownership of this work, and that will enable, uh, all children, students and parents to say that it is our work. It's not just Gandhi's work. So, uh, तो एक तरह से ये चीजें हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। तो हम एक डेमोक्रेटिक तरीके से विद्यालय चलाते हैं और ये कोशिश करते हैं कि दसवीं की जो परीक्षा है ये बोर्ड की परीक्षा बच्चे दे। और चूंकि पेरेंट्स चाहते हैं और हम भी मानते हैं कि आज के वक्त में एक अंग्रेजी भाषा भी बच्चों को आना ज़रूरी है और कुल मिलाकर भाषा के संदर्भ में जो एक अध्ययन हुआ है और हमारे पेरेंट्स की जो एंजाइटी है, इन दोनों को समझते हुए और स्ट्रक्चरली जो चेंजेस सरकार ने निर्णय लिए हैं उसके साथ भी आ, कुछ हद तक आ, जो पेरेंट्स की असहायता है उसको समझते हुए अंग्रेजी को बचपन से ही हमने जोड़ने की कोशिश की। इंडिविजुअली अगर मुझे कहा जाए तो मैं उससे बहुत खुश हूँ या ऐसा नहीं है, पर अगर बचपन से भाषा आती है तो भाषा तेजी से सीखने की प्रक्रिया होती है, ये बात मैं भी मानती हूँ। इसीलिए I am not so worried about it कि अंग्रेजी बच्चे अब धीरे से बचपन से सीख रहे हैं, पर हमने उसे एक स्वतंत्र भाषा के रूप में स्थान दिया है, बजाय कि वो सीखने की भाषा बने। तो बचपन में सीखने की भाषा तो उनकी मातृभाषा ही होनी चाहिए और मातृभाषा को मैं फिर से अलग ढंग से देखती हूँ।
यहाँ पे कई तरह के डायलेक्ट्स हैं, तो भाषा बच्चों की भाषा से शुरुआत होते होते हुए धीरे धीरे रीजनल लैंग्वेज, यहाँ की मराठी भाषा, उसको स्थान मिले और फिर धीरे धीरे अंग्रेजी भी बच्चे सीखे, हिंदी भी सीखें, इस तरह से जाते हैं तो कंफर्ट उनका तीनों भाषा से होता है। और आगे चलकर चूंकि अगर विज्ञान में बच्चे आगे अपना ज्ञान बढ़ाना चाहते हो तो उन्हें अंग्रेजी के अलावा आज के वक्त में कोई ऑप्शंस हमने व्यवस्था में खोले न होने के कारण वो भी कंफर्ट उन्हें मिलता है। पर साथ ही साथ एक बहुत मजबूत फाउंडेशन, इंटीग्रेटेड सोच का, होलिस्टिक सोच का और उसके साथ एक introspective reflective mode of thinking, एक अ, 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 एक एक थिंकिंग इंडिविजुअल बनने की प्रोसेस होती है। और एक 16 साल तक या 15 साल तक ये मौका किसी बच्चे को मिलना, ये मुझे लगता है अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण बात है। और उसका ज़्यादा से ज़्यादा हम कोशिश इस बात की करें और बेहतर से बेहतर मौका बच्चों को दें, इस ऐसी सोच के साथ अभी ये विद्यालय चल रहा है।
अभी वर्तमान में और भविष्य के लिए आपको अहिंसा के असूल और अहिंसक जीवन के प्रति आप उम्मीद आप उम्मीद रखती हैं कि कभी कभी आपको भय और निराशा भी होती है?
um, कभी-कभी निराशा तो होती है, इसलिए कि गति जो हम चाहते हैं, बदलाव की जो गति है, विपरीत दिशा में बदलाव बहुत तेजी से आ रहे हैं। सकारात्मक दिशा में हमारे कदम उस तुलना में बहुत कम गति से उठ रहे हैं। पर मैं ऐसे मानती हूँ कि सिचुएशन बदल सकती है और अचानक भी बदल सकती है। होना तो ये चाहिए कि आज के वक्त में हम जो समझ रहे हैं परिस्थितियों को, तो इंसान की विशेषता तो इसी में है कि परिस्थितियों के कारण वो बदले, एक ये तरीका है। पर अगर उसके पास इंटेलेक्ट है और वह संवेदनशीलता रखता है और वो futuristic सोच के साथ बदलाव कर सकता है अपने आप में और व्यवस्थाओं में, तो इसकी गति ज़्यादा होनी चाहिए, हो सकती है। और आ, आ, मैं बच्चों में आ, ये बदलाव देखती हूँ जब आ, किसानों के प्रश्न अभी हो रहे हैं या फिर जेंडर हाथरस की घटना हो रही है, इन सब चीज़ों को, ये इस दुनिया के चीज़ों को जब मैं बच्चों के सामने रखती हूँ तो मैं देखती हूँ कि जिस गति से वे सेंसिटाइज होते हैं तो आ, वो क्षमताएं हैं बच्चों में, बच्चे बदल सकते हैं। उसी तरह से मैं देखती हूँ कि जो युवा लोग आज के वक्त में एक kind of disheartenedness that we see about the systems today in them, and they are actually trying to lead a different life. I can see some young people coming to Nai Talim, uh, very highly educated, but at the same time, uh, quite uh, um, a kind of uh, um, एक व्यवस्था के बारे में बहुत निराश और चाहते हैं कि इसमें बहुत तेजी से बदला।
They come as teachers? They come as resource people?
Yes, they come as resource uh, persons and they uh, people, they become part of our team. And uh, मैं उनकी कैपेसिटी आज के मार्केट में बहुत ज़्यादा होते हुए भी बहुत ही कम, एक सेंस ऑफ वॉलेंटरिज्म कहिए या सेंस ऑफ uh, उसे औरों के लिए करने की बजाय खुद के लिए ये इस तरह के अनुभव से गुजरना, ये उनकी ज़रूरत है। जिस तरह की एक uh, uh, खुद में uh, जिसे कहे सार्थकता का अनुभव लेना चाहते हैं वो, ये देखते हुए मैं ऐसे महसूस करती हूँ कि ये बदलाव तेजी से हो सकता है। ये बदलाव जिस तरह से युवा लोग देख रहे हैं, अभी किसानों की रैली देख रहे हैं, जिस तरह से घटनाएं होती है जेंडर के संदर्भ में, जिस तरह से ग्रेटा आज काम कर रही है, हमारे छोटे बच्चे भी अगर उससे प्रभावित हो रहे हैं तो युवा तो निश्चित होंगे। और मैं ऐसे मानती हूँ कि और होना चाहिए, एक समय आएगा कि हम दे और कोरोना का प्रकोप जो हमें सिखा रहा है कि कत-, कितने समय तक हम इस तरह से जाएंगे, जितना इंटरफियर करेंगे उतना हम नहीं चाहेंगे तो प्रकृति हमें सिखाने के लिए आज के वक्त में बहुत तैयार है और हमें काफ़ी तेजी से वह बताएगी कि आप कहाँ चूक रहे हो। तो मैं ऐसे मानती हूँ कि ये होगा और ये होगा और अहिंसक तरीके से जीना यही हमारे लिए अल्टरनेटिव है, हमारे एग्जिस्टेंस के लिए वो एक अनिवार्यता है और ये होगा, यही that keeps us going and I don't want to lose that hope.
Of course.
I feel that yes.
Is there आपके इतने जो व्यापक अनुभव हैं, uh, ना केवल Nai Talim विशेषकर से, बट एक जो पूरा आपने अपने जीवन का एक संदर्भ बताया, उसमें से क्या कुछ ऐसी बातें हैं जो आप uh, मतलब बता सकती हैं जो लोग अपने जीवन में लाएं, वो मतलब वो किसी भी संदर्भ में जी रहे हों, किसी भी वॉक ऑफ लाइफ में हो, what are some of the few you know sort of tips that people can absorb about the ethos that you are working with in Nai Talim, which will help them to uh, have a more uh, non-violence and stress-free life are very closely related. So I meant in that sense to have a non-violent and a stress-free life.
Yeah.
आ, देखिए, मैं तो आ, किसी को बताने के आ, स्थिति में हूँ ऐसा अपने आप को नहीं मानती हूँ, पर हर किसी का एक अपना जो प्रवास होता है, मेरा भी प्रवास उस दिशा में जब है तो मैं ऐसे देखती हूँ कि एक ओपननेस डायलॉग का ये बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है। मुझे जो समझा है वही अंतिम है। इस आ, एक आ, आग्रह वाली भूमिका से अगर हम हटते हैं और हमें जो महसूस होता है वह हम जरूर कहें, पर दूसरे भी अपने कॉन्टेक्स्ट से कुछ, उनकी एक प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया से वे आ, अपनी बातें रखते हैं। तो आ, वो बच्चा हो या आ, अभिभावक हो या दूसरे विचारों के कोई भी व्यक्ति हो, अगर हम एक खुला डायलॉग प्रस्थापित कर पाते हैं, हम दूसरों को सुन पाते हैं और अपने विचारों के बारे में भी एक बहुत ज्यादा आसक्ति के बगैर पर पूरी प्रामाणिकता के साथ, पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ औरों के सामने पेश आते हैं, तो कुछ हद तक एक सही तरीके से हम अपनी बात पहुंच पा, पहुंचा पाते हैं। उसी तरह से दूसरों की बात को हम आ, वो व्यक्ति क्यों उस तरह से बोल रही है, आ, क्या आ, क्यों ऐसा अलग राय उसकी बन रही है, इसको भी हम बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। और फिर हमारी भी प्रामाणिकता और आने सामने वाले इंसान के नियत में खोट नहीं है, शायद अनुभवों में है, ऐसे अगर हम माने और गुडनेस इन एनी इंडिविजुअल, उसको हम मिलकर हम कोशिश करें कि हम और we challenge ourselves and also maybe others with complete friendliness कि आ, हम अगर इन चैलेंजेस को दुनिया के समझते हैं और एक दूसरे के सामने उन पर डायलॉग करते हैं, किसी आग्रह के बगैर, किसी ऐसी बात के बगैर कि जो मैं समझा हूँ वो श्रेष्ठ है और मैं काइंड ऑफ uh, बेहतर इंसान हूँ क्योंकि मेरी समझ ज्यादा है, इस तरह की अगर बात हम न मानते हुए ये डायलॉग को बना सकते हैं तो मुझे ऐसे लगता है कि बदलाव की संभावनाएं भी तेजी से आ सकती हैं। But we have to be critical about self. हाँ, मैं ये मानती हूँ कि आ, हमें गहरे डायलॉग के बगैर हम ये बदलाव की प्रक्रिया प्रत्यक्ष में आ सकती है आ, ऐसा नहीं मान सकते हैं। चूंकि हम ये मानते हैं कि अब बाहर की जो दुनिया है वो और हम ये एक अगर हैं तो, और हम चाहते हैं कि सारी चीजें बदलें, तो हम किसी पर एनफोर्स नहीं कर सकते और बदलने की प्रक्रिया चूंकि व्यक्ति खुद करता है, हम किसी को बदला नहीं सकते हैं। ये एक एजुकेशनल थियोरी है। अगर ये हमें समझनी है तो हम खुद के लेवल पे एक क्रिटिकल सोच, रिफ्लेक्शन की प्रक्रिया जैसे करते हैं, उसी तरह से ये मौका औरों को भी मिले और एक खुला डायलॉग नॉन एग्रेसिवली किया जाए और अपील uh, किया जाए कि there are and so that everybody in some ways reflects on her or uh, his own understanding about the world, and together as a group, as a community, we do reflection sessions and become critical of multiple things where we need to be and uh, have choices uh, collectively done. अगर हम कलेक्टिवली इस तरह की प्रोसेस में जाते हैं, कंसेंसस से आगे बढ़ते हैं, um, तो मुझे लगता है कि हम इंडिविजुअल ऑप्शंस तो uh, सही मायने में ढूंढ पाते ही हैं, पर उसी तरह से अगर बदलाव की प्रक्रिया व्यापक पैमाने पे होनी है तो वो कचरा व्यवस्थापन से लेकर तो अम, तरीके सीखने के क्या हो, ये अभिभावक और स्कूल के सभी स्टेक होल्डर्स जिन्हें मॉडर्न भाषा में कहा जाता है, या सभी पार्टिसिपेंट्स, इनको अगर तय करना है कि हमारी शिक्षा क्या हो, तो ये Gandhi जी ने बताकर अभी नहीं चलेगा, ये उन, उनको हम मदद के लिए ले सकते हैं, पर सोच हमारी होनी पड़ेगी, हमारे कॉन्टेक्स्ट में हमने इवॉल्व की रहेगी तो फिर वह हमारी होगी, हम उसे करेंगे।
बहुत खूब।
तो ऐसी सोच अगर हम कर पाते हैं तो मैं निश्चित रूप से सोचती हूँ कि हम ज़रूर बदलाव लाएंगे। हाँ, बड़े पैमाने पे हमें अपनी बात रखनी पड़ेगी, so that everybody reflects on one's own understanding and challenges one's own understanding and uh, looks for better options. Yeah.
क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया।